जगिनन बुलट पर बैलेट भारी पड़ा है लेकिन जखर आतंगवादियों की धमकी का हुआ तो जखर सेना के उजवान का भी कर लेते हैं जो रिटार्ड हुए और उसके बाद राजनीती में आ गए जगर करनल राजवर्धन सिंग राठोड का जैपूर ग्रामिन सीट से वो नामंकन दाखिल करने पहुंचे नामंकन दाखिल करने के दोरान उन्होंने एक नजीर पेश की नजीर कुछ इस तरीके की हरकिसी के लिए धारन बन गया लेकिन सवाल अब ये है कि क्या राम का साथ अगर राज को मिल जाए तो जैपूर ग्रामिन में क्या राम राज हो सकता है? मेरा मतलब यहाँ पर बाबा राम देव से है और राजवर्धन सिंग राठोड दोनों ने अनूटी मिसाले पेश की और इस दोरान क्या कुछ खास रहा? ये रिपोर्ट देज़े चुनाओं में नामंकन भरने के लिए जाते समयाम दोर पर प्रध्याशी जाहां वहन रैली और भारी भरकम जुलूस के साथ शक्ती प्रध्याशन करते हैं वहीं जैपोर ग्रामिन से बीजे विफ्रध्याशी, किंद्रे मंत्री, करणल राजवर्धंसी राठोड ने अनूठा उधारन पेश किया नामंकन के दोरान निकाली जाने बाली रैली से राठोड बचे क्योंकि इस से शेहर में भारी जाम की सिती पैदा हो जाती कलेक्टेट में नामंकन भरने से पहले राठोड ने जैपोर के मोती डूमरी गनेश मंदिर में दरशन की इसके बाद वो कलेक्टेट में मौझूद वकीलों से मिले यहां वकीलों से कुछ जेर मुलाकात के बाद उन्होंने नामंकन दाखिल किया जुरान योग गुरु बावराम देव, किरोडी लाल मेना, विधायक सतीश पूनिया, पूर विधायक राव राजेंद्र से वरुन की पत्नी साथ वैं टेवी चैनल से लेकर इंट्रिवी तक में अपने योग की कला को प्रतेशित करने आई योग गुरु बावराम देव ने भी एक बार फिर अनुठा उधारन पेश किया योग गुरु बावराम देव ने इस बार अपना हुनर दिखाने के लिए एक अलग ही जगा को चुना चुनावी माहोल का बावराम देव पर इतना असर देखने को मिला कि उन्होंने जैपोर ग्रामिन से बीजेवी प्रत्याशी केंद्रे मंत्री करनल राजवर्धन सिंग राठोड के नामंकन के दोरान रिटर्निंग अपसर के कमरे में तमाम लोगों और अधिकारियों के साम अनुलोम विलोम करना शुरू कर दिया बावराम देव को यो करते देख यहां का माहोल एकदम बदल गया दरसल वीजेवी प्रत्याशी केंद्रे मंत्री करनल राजवर्धन सिंग राठोड के नामंकन के दोरान रिटर्निंग अपसर के दफतर पहुँचे तो वहां उनके स पहुचमन ताकते मोदी जी को देखना नहीं चाहती है और नरेंद्र मोदी का व्यक्तितु हिमालय जैसा है बाकी सब बोने है जब और ग्रामिन पर जातिका समिकन देखे तो भी सीट पर मुकाबला रोचक होने के पूरे आसार है क्योंकि ये चेत्र जाट और राजपूत बाहुल्य है जहां बीजपी ने राजपूत को मैदान में उतारा है वहीं कोंग्रेस ने चाट उमीदवार पर भरूसा जता है ऐसे में मुकाबला काफी दिल्चस्प होगा उधर इस बार इस सीट पर दो खिलाडियों के बीच मुकाबला होने जा रहा है बीजपी से राज देव की पारंपारी जोका तड़का भी लग चुका है देखना दिल्चस्प होगा कि अब कौन किसको शिर्शासन कराएगा ब्योर और पर परस्टन येर्विस